नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। बाजार नीचे आ रहा है, 70 पॉइंट्स नीचे खड़ा है, लेकिन Tata Motors रॉकेट हुआ पड़ा है। Tata Motors आज आठ सौ रुपए का लेवल टच करता हुआ दिख रहा है आप सभी को। और निवेशकों को सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद ही देना चाहूंगा, क्योंकि इस स्टॉक में आप लोग इन्वेस्टेड रहे, भरोसा रखा हम पे, अपने आप पे, कंपनी पे, और पैसा लगाते रहे। इस शेयर को मैंने आप सभी के साथ चार सौ रुपए से डिस्कस किया हुआ है और 480 का लेवल जिस दिन इस स्टॉक ने ब्रेक करा था ना, उस दिन तो मैंने क्लियरली बोल दिया था कि ये दो मतलब बहुत बड़े वाले लेवल का ब्रेकआउट आ रहा है। जिस लेवल से हम लोग नीचे आए थे ना वापस, आपको याद होगा पांच सौ बीस रुपए का हाई लगा के दोबारा 400 पे आया था ये शेयर, और 480 पे दो बार अटेम्प्ट मारा, नहीं पार करा, वापस 400 आया, 480 होकर 480 जिस दिन पार करके टिक गया था ना ये 505 पे, उस दिन मैंने कहा था 480 का स्टॉप लॉस है और इसे आप कैरी करो, ये लाइफ हाई ब्रेक कर सकता है जो कि सवा छह सौ रुपए के करीब के हैं। और स्टॉक ने धीरे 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 कछुए की चाल चलते चलते, इनफैक्ट कछुआ तो गलत शब्द हो जाएगा, क्योंकि अगर कोई शेयर छह महीने में आपका पैसा पैंतीस परसेंट से बढ़ा रहा है और एक साल में आपका पैसा डबल कर रहा है, तो वो कछुए की चाल तो नहीं है, वो तो बहुत तेज ही है, मतलब खरगोश ही बोलो फिर तो इसे। तो बहुत तेज भागा है शेयर, आज आठ सौ रुपये हो गया है। इंटरेस्टिंग पार्ट पता है क्या है कि ये वो शेयर है जिसको मैंने हर भाव पे आपके साथ शेयर किया है कि ये वैल्यूएशन वाइज बहुत सस्ता है। मैंने आपके साथ शेयर किया कि इस कंपनी का जो वैल्यूएशन है, जो पीई रेशो है, करंट पीई के हिसाब से भी अगले बारह महीने में ये नौ सौ रुपए होना ही होना है। और इस बीच में अगर बाजार ने इसके वैल्यूएशन थोड़े हाई कर दिए तो फिर ये बारह सौ रुपए का भी हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। आज जो करंट वैल्यूएशन है ये सजेस्ट कर रहा है बारह सौ। मैं आपको मतलब टारगेट ऊपर नहीं, वैल्यूएशन बढ़ गए, अर्निंग्स उतनी है अभी भी, क्योंकि कोई नंबर्स नहीं आए फ्रेश। ध्यान से समझो बात को, आपकी कैलकुलेशन केवल Tata Motors नहीं, हर स्टॉक में काम आएगी ये चीज। अर्निंग पर शेयर कंपनी का सिक्सटी रुपीस का माइंड में कैलकुलेट किया मैंने, कैसे? कंपनी का पैंतालीस रुपए का अर्निंग पर शेयर करंटली है। एनालिस्ट मान के चल रहे हैं कि ये कंपनी का मुनाफा यहां से चालीस से पचास परसेंट बढ़ जाएगा अगले फाइनेंशियल ईयर के एंड तक, यानी कि लगभग सत्तर का अर्निंग पर शेयर वो गैस कर रहे हैं। लेकिन मैंने केवल साठ का अर्निंग पर शेयर कैलकुलेट करा, तीस परसेंट का जंप रखा। अभी कंपनी सोलह हजार करोड़ के प्रॉफिट पे है, एनालिस्ट मान रहे हैं पच्चीस हजार करोड़ का प्रॉफिट क्लॉक करेगी कंपनी अगले फाइनेंशियल ईयर के एंड में। लेकिन हमने सॉरी पच्चीस हजार नहीं, केवल सोलह से तीस परसेंट जंप कराया और उसका कैलकुलेट करा। कैलकुलेशन में स्टॉक उस समय पंद्रह के पीई पे ट्रेड कर रहा था, अगर सिक्सटी को इंटू फिफ्टीन करोगे तो नाइन हंड्रेड निकल के आएगा, जो मेरा टारगेट था कि करंट भाव से ही वहाँ पहुँच जाएगा करंट वैल्यूएशन से। और अगर ये 20 के पीई पे आए तो 1200 का हो जाएगा। आज पता है कितने के पीई पे है? 20 के। 15 से 20 का पीई हो गया है और इसीलिए शेयर का प्राइस आपको आठ सौ रुपए होता हुआ दिख रहा है, सात सौ रुपए से। ये सात सौ रुपए पे कैलकुलेशन शेयर करी थी जस्ट एक महीने पहले ही। आप मेरी वीडियो उठा के देखो, आपको दिख जाएगी। और यही नहीं, मैंने Instagram पे भी रील में शेयर करी थी ये कैलकुलेशन और शॉर्ट भी बना रखा है आपके साथ यूट्यूब पे। अब यहाँ से कितनी तेज़ी हो सकती है, क्या करें? देखो, अब वैल्यूएशन का खेल चल रहा है। मैं आपको एक बात समझाता हूँ। आपकी कंपनी पाँच रुपए एक शेयर पे कमा रही है और आपको कंपनी को दस के पीई पे ट्रेड करा रहा है बाज़ार, तो वो पचास रुपए का भाव दिखेगा। अब वो बाज़ार कहते हैं यार ये तो वैल्यूएशन और महँगा कर दो इसे, तो वो दस से बीस का पी हो जाएगा तो वो सौ का हो जाएगा। हालाँकि अर्निंग्स आपकी स्टिल पाँच रुपए हैं, बस वैल्यूएशन बढ़ गई। तो अभी जो ये जंप आया ये वैल्यूएशन बढ़ने पे आया है। ध्यान दीजिएगा इस बात पे, जो कंपनी 15 के पीई पे ट्रेड कर रही थी एक हफ़्ते पहले, आज वो 20 के पीई पे आ चुकी है, 20 के पीई पे। अगर पीयर कंपैरिजन करोगे तो अभी भी ये सस्ता दिखेगा, क्योंकि आप महिंद्रा महिंद्रा देख लो, आप मारुति देख लो, आप और कौन सी आपका फोर व्हीलर में तो मेरे को दो ही नाम याद आ रहे हैं अभी, अशोक लेलैंड वगैरह तो पैसेंजर उसमें कमर्शियल्स में आ जाती है, उसमें भी इनका ही मार्केट शेयर सबसे बड़ा है। तो ये मेरे को लगता है कि अभी वैल्यूएशन अभी भी महँगा नहीं है, लेकिन 20 का पी इसके खुद के पी से कंपेयर करोगे तो वो थोड़ा सा ऊपर आ गया। अब अर्निंग बढ़ने देते हैं, यानी कि क्वार्टरली नंबर्स आने देते हैं, फिर अर्निंग 45 से 50 हो जाएगी ना, तो 50 का पी सॉरी 50 का अर्निंग आ गया तो 800 रुपए का भाव है, तो अब मेरे को पता है क्या सीधे पी कम हो जाएगा इसका, तो 16 के पी पे दोबारा आ जाएगा ये, ठीक है। 16 के पी पे आने के फिर हमारे लिए गैप बन जाएगा ऊपर जाने का, तो तब खरीदेंगे। अभी जिनके पास है बस वही होल्ड करें। मेरे को पता है कैलकुलेशन मैंने जितना इजीली बोल दी है, बहुत कम लोगों तक पहुँच पाई होगी बात, बट मैं आपसे सिंपल लैंग्वेज में ये बोलना चाहता हूँ कि इस भाव पे फ्रेश एंट्री ले रहे हो तो थोड़ा सा रिस्क है, बाकी मोमेंटम में ऊपर चला जाएगा, नो डाउट जा सकता है। 820 हो जाए, 850 हो जाए, वो मेरे को कुछ नहीं, कुछ नहीं पता, कल ही हो जाए आज ही हो जाए वो भी नहीं कह सकता मैं। लेकिन एज एन इन्वेस्टर थोड़ा सा आप कहीं ना कहीं मोमेंटम निकल गया है स्टॉक में, थोड़ा आप वेट करना चाहिए दोबारा से, कंपनी के रिजल्ट आने दो, रिजल्ट्स में प्रॉफिट को बढ़ने दो, प्रॉफिट बढ़ेगा तो अर्निंग पर शेयर बढ़ेगा, अर्निंग पर शेयर बढ़ेगा और स्टॉक का प्राइस सस्टेन कर गया तो पीई घट जाएगा, ठीक है, वैल्यूएशन कम मिलेंगे और शेयर का प्राइस भी बढ़ गया तो स्टिल सब कुछ ऊपर चला गया। तो अब थोड़ा सा वेट करना चाहिए। बाकी स्टॉक जितना मोमेंटम में दिख रहा है ये सजेस्ट कर रहा है कि आज ही ये शेयर 820 भी हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है, बट इसमें हम ट्रेड नहीं करेंगे अब, ठीक है। जिन पे अब वो होल्ड करें फ्रेश एंट्री के लिए, आपकी इच्छा है भैया, आप चाहो तो ले रहे हो तो फिर आप पाँच सात रुपए का स्टॉप लॉस रख लो, like nine hundred seven hundred eighty five का रख लो, नाइन सेवन नाइनटी सिक्स पे है, ग्यारह रुपए का स्टॉप लॉस आ गया आपका, ऊपर में आपके जो टारगेट बनाने हैं बनाओ, मोमेंटम में तो दिख ही रहा है। होप आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.